यह 12th class students पिछली वीडियो में तैह हो गया था कि यह वाली वीडियो very important है आपके लिए turn to यंग्स double slit experiment में fringe का बनना सीख चुके थे आज क्या है किसी भी particular fringe की central fringe से distance का formula आपको ऐसा drive करना है कि आप किसी भी bright या किसी भी dark fringe की central fringe से distance निकाल सके है very important hand डाल देना position of any fringe in YDSE यंग्स double slit experiment ओके और setup बनाएंगे यह हो गया S इससे इक्वी डिस्टेंट पर टू स्क्रैक्स S1, S2, it is S इसमें यह वाला scratch SM है को सम्हाता चीतर की साथ को कहने कि इतना gap है D माली जिसको बाकि यह इतना small है पता ने दो razor blades को मिला की scratch की check रहते है D small d is very small Central fringe की position के लिए It is screen Central fringe यहां बननी है और यहां कोई fringe बन रही है इसका Central fringe से distance fine turning D is the distance of screen from slits डागर आंगे साथ साथ दो ती लाइन में से reference लिगे देंगे While the SC setup is sound small d is the distance between two slits and D the distance of screen from slits Let a fringe B जो यह कुछ भी हो सकती है Any fringe, dark or bright Any fringe P is formed at distance X from central fringe O जितना दिखे रहा है उतना लिगत है Okay उसके बाद यहां fringe यहां से आने वाली वे और यहां से आने वाली वे और यहां से आने वाली वे दोनों बराबर पाथ कवर करते एक साथ नहीं पहुंचेंगा एक साथ ही वहां क्रेश्प एक साथ ही ट्रफ बनेगा यानि कि यहां तो Bright fringe का बनना बिल्कुल ता है Okay अब यहां पर इस पाथ और इस पाथ में अंतर आ चुका आपको 11 में याद होना की रही है कि अगर यहीं से ही स्टार्टिंग हो रही है तो सेम फेस में हमेशा ही टू वेस मिलती रही है यानि पाथ डिफरेंस बिल्कुल जिरो या दूसरी वेव एक वेव लेंड को कवर करके यहां से शुरू होती है तब इस सेम फेस मिलेंगे यानि पाथ डिफरेंस बिल्कुल जिरो हो या पूरा लेंडा हो या पूरा टू लेंडा हो या ठी लेंडा हो अठार इस पाथ और इस पाथ में डिफरेंस अगर zero हुआ, lambda हुआ, two lambda हुआ, three lambda हुआ, तब तो यहां पर constructive interference होगा और bright fringe ही बनेगी on the other hand, this is lambda, this is half lambda, half lambda अगर यहां से starting होती है, तो ओपर जी फेस से मिलना ताय होगे, या, one lambda and half lambda, यहां से starting होती है, जो ओपर जी फेस मिलना तो यहां से कोई हुआ, तो ओपर जी फेस से मिलना ताय होगे, और वहां bright fringe, dark fringe का बननाता है, और destructive interference की गटना गटित होगी, अर्थार, सारा का सारा दारों उंदर, दारों उंदर इसके उपर है, path difference के उपर, आप math, mathematical, path difference निकाल दें पहले, फिर सोचा जाएगा कि कर्षटी होता तो यह path difference क्या होना चाहिए था, और district होता तो क्या होना चाहिए था, तो first of all, we have to find path difference, तो जो आपने लिखा, setup के बारे में, handle, setup बना दिया, in ydsc, small d is the distance between two streets, d is the distance of screen from streets, considering a fringe b, distant x from center fringe o, और यहां से प्रप्रेंट डॉन करों, और यहां से भी प्रप्रेंट डॉन करों, यह ती है तो उसका दर d y2 हो जाएगा, और यह भी d y2, d y2, d y, ठीक है, और इंपर प्रपेंटिकलर्स को, m और n कर दीजे, ध्यान लक्षे क्या हमारा, s2p और s1p का difference निकाना, path difference, बस इतना ही निकाना है पहले, बागी बाद बाद नहीं सुचे जाए, आर्टिकल इंपर्टेंट है पर कठिन नहीं है, ठीक है, सब कुछ आपके दिमाग में आएगा, in triangle, अगले का अगला से, in triangle, s1, mp, s1, mp, यह d है तो, all are d, ठीक है, और, pythagoras, फ्यर्म लगाई है, s1, mp, square, is good, d, square, plus this, central से x है, यहां से dy2 है, कितना बचा, x-dy2 का, square, okay, in triangle, s2, mp, s2, mp, s2, mp, s2, mp, square, is equal to d, square, और, पताया जरूत नहीं है, x, plus dy2, now, x, plus dy2, square, subtract कीजिए, s2p बड़ा, तो, इसमें इसको minus करना, 1, 2, subtracting 1, from 2, x2p, square, minus s1p, square, is good, this cancel, और, इसमें से, इसको minus करेंगा, देखी, x square इसमें आएगा, उसमें भी आएगा, d square इसमें भी आएगा, उसमें भी आएगा, और, कट भी आएगा, इसमें भी आएगा, 2 into this into this, xd, उसमें minus xd आएगा, घटा त्ये प्लसंद आएगा, xd plus xd, 2xd, okay, factor, s2p minus s1p, s2p plus s1p, 2xd, this is our target, s2p minus s1p, this is the path difference, दो अमीरों के पास, एक के पास एक करोड रुपय है, दूसरे के पास एक करोड एक रुपया है, हम यह कह सकते हैं, दोनों को मिला के दो करोड रुपय होगे, एक ही कोई जादा value नहीं है, दो करोड गया के, पर तो यह कहा जायते हैं किसके पास जादा पैसा है, तो एक रुपया महत्तो पूर्ण है, और एक करोड एक रुपय वाले के पास जादा पैसा है, जोलने कोई फ़कने पढ़ रहा है, पर जब घटाएंगे तो एक रुपया ही इंपोर्ण है, इसमें प्यारे बचोड यह इंपोर्ण है, जोलने फ़कने पढ़ने, ध्यान देना, बहुत ही विशेश शुरुप से जाग देना, S1, S2 बिल्कुल क्लोज हैं की नहीं है, दो रेजर बिलिट मिला के स्रैस हिचा गया ना, और ये फिरिंज जो हैं, सेंटर फिरिंज से जादूर तक नहीं बनती, सेंटर फिरिंज के यह आसपास बनेगी बस, ये कैप्टल D बहुत बड़ा है, S1, S2 बिल्कु जोड़ने में कोई फटने पड़ रहा है, घटाने में फ्रक पड़ेगा, घटाने में वो एक रूपिया मुहत्तवपून है, इसलिए, S2P, S1P, S2P और S1P दोना ही जोडते वक्त, दोना ही almost almost D के ब्रावबर हैं, ठीक है, बताना पड़ेगा, बताना पड़ेगा, जब आ इस मोड़ पे, जो मैं बोल रहा हूं वो आप लिखेंगे, इस मोड़ मैं लिखना हूं, क्या लिखेंगे, भंग से चुने, लिखने ना हाथ तो हाथी, Now, S1, S2 are very nearly, almost close to each other, and P is also very close to O, So, both S1P and S2P, individually equal to capital D, okay, then, कितना जो मैं बोला, यह आप लिखेंगे, Then, S2P minus S1P, and both are D, D plus D, is equal to 2XD, so, S2P minus S1P is equal to 2XD upon 2D होगे निचा जाया, this is cancer, therefore, path difference, path difference is equal to XD upon D, यह path difference निकला बसमना है, आगे सुने, प्यारे बच्चो, बड़ा ही important part है, अगर हम चाहते हां, constructive interference हो, यहां bright fringe बने, ते path difference या तो zero हो, या lambda हो, 2 lambda हो, 3 lambda हो, के लिए आज पस system से चलता रहिए, आटकल पुरा पुरा हात माजगा बेहर दीची, for constructive interference, constructive interference, यानिकी bright fringe, यह x d upon d should be is equal to 0, 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, यानिकी n lambda, जहांकी n की value 0, 1, 2, 3, कुझी बहुँआ सकती है, इसलिए, x is equal to d n lambda upon small, ध्यान रखे हैं, अगर यानिकी यहले में 0 लेता हूं, तो path difference 0 सिर्फ central fringe के लिए है, ओके, और मैं 1 लेता हूं, तो पहली bright fringe की position निकल जाएगी, यानिकी इसको मैं n लिख दू, मैं पता है, 0 रख हूं, तो x 0 stands for central fringe की distance, 0 ही है, पांच सकता हूं के हैं, पांच सकता हूं कि यह हुआ कि central fringe से 5 भी bright fringe की distance निकलने जाएगी है, पांच सकता हूं कि अगर मैं n की value 0 रखता हूं, तो answer 0 आजाएगा, जो कि central fringe की position बता रहा, central position से 0, वहीं तो बनी विए हूं, पंदगर मैं यहां रखता हूं n एकल टू 1, तो calculation करके आता है, पहली bright fringe की central fringe से distance, अगर अगर Thomas Mann की value 5 तो रखता हैगा, पांच भी bright fringe की central fringe से distance, अर्थात आपके पास वो formula के तयार हो गया, जो यह show कर रहा है, कि आप किसी भी bright fringe की position central fringe से निकाल सकते हो, इस formula से, okay, similarly, for constructive interference, for destructive interference, dark fringe, यह जो past difference आया, यह lambda by 2, 3 lambda by 2, 5 lambda by 2, यहानि कि lambda by 2 तो पकायागा, और आना चीए, कि और नहीं हो, ठीक है, 2n-1, अब n की value 0 रखने का कोई तार्ट पर है नहीं, कम से कम path difference, यह lambda by 2 होना चीए, नो, n equal to 1 लगते हो, तो 2 मिज़े 2 minus 1, 1 lambda by 2, यह निकि n है तो n, 1 लगते होंगे तो पहली dark fringe की position आईगी, central fringe से, okay, so, इसको और तरीक से लिख दीजिए, 2 का divide दोनों मिज़े 2, formula सामझे जागा, n minus h, lambda, so, distance of nth dark fringe from central fringe, d into में जागा, d into n minus half lambda upon d, d lambda upon d और यहाँ, n minus half कर दाना, अब बस वाल कुछ नहीं करें, अगर इसमें, n की value 0 नहीं रशकते है, ठीकि ध्यानक नहीं बस, n equal to 0 कोई ताथ पर रहे नहीं, n equal to 1, 2, 3, 0, यह वो formula आके पास उत्लक्त हो चुका, जो किसी भी dark fringe की central fringe से distance निकालना आपको बता देगा, तो position of any fringe from central fringe के दोनों formula आपके साहने आ चुके, क्यारे बच्चों, इस वीडियो का अंतिम आकर्शन, fringe wit, यहां भौ सारे बच्चे बड़े जवर्दस, confusion हो जाता है, पांच मेना काम हो रहा गया, बिलकु कंसेंट्रेशी के साथ सबसे important part इस वीडियो का देखें, कर दो समयांट्स, जाता है साहना नहां मेना कि वीडिक सक्सेंट्ट्स कर दिक trauma हो? हम चाती मेना किस बज़ सत्व Mars फिंज विट इस बाल हैंड पड़ जाएए आपके फिंज विट लगता है जितनी चौड़ी ये पट्टी है या ये पट्टी है ये फिंज विट है और यही गलत हो जाता है ये फिंज विट की मोड़ा ये बहुत कम होती एक लाइन से दूसरे लाइन के बीच में या एक डार्क लाइन और दूसरे डार्क लाइन के बीच में ब्राइट फिंज है दो डार्क फिंज एक लाइन की तरह है जिनके बीच का गैप ब्राइट फिंज है पर यहां तो ये डार्क फिंज लाइन कहा रहा है तो होगे ना गड़ और अर्थाथ डार्क फिंज तो मेरे सब दी होई तो ग्रीन बोर्ड तो बताता है मैं बाद को अपने अकॉर्डिंग जो डार्क फिंज है ए ये और ये इसके बीच के गैप को कहा जा रहा है फिंज विफ्ट या इसके और इसके बीच को कहा जा रहा है फिंज विफ्ट काईव में इनकी अध्यादी एड़ हो चुकी है अर्थाथ साधान तो जो में डबलू लग रहा ह उसको देखते हैं तो 2W हो गया पर ये fringe width है The distance between two conjugative bright fringe और two conjugative dark fringe is called fringe width अच्छी तरह इसको यहीं का यहीं इसी एक minute में clear कर ले हैं ओक्या ये statement में लिक्ट हो गता है मैं एवाफिव हो देता हूं In YDSC The distance between two conjugative dark fringe और two conjugative bright fringe is known as fringe width ओक्या ये लिखना है पहले इसका पोज करकर की लिखते हो फिर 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 ना हो उसको तो fringe width is good जैसे साथवी bright fringe की distance minus छटी dark fringe की distance या साथवी bright fringe की distance minus छटी bright fringe की distance minus कर दे आगया gap या आठवी की distance मैंसे साथवी को minus कर दो अर्था कर दो दो लगातार ने मी और अन प्लस वी की भी साथ आगया ये फिर फिर ज्री ही ब्रायट फिरिंश्कें डिस्टैंस देता हो तो उसका फॉनवा है D, N, लैम्डा अपॉन D, एनी धे कितना है N प्लस 1, माइन धे तो एनी है D, N, लैम्डा अपॉन D तो D, लैम्डा अपॉन D तो कौन हम जाएगा यहाहसा बचेगा N प्लस 1 और महाहसा बचेगा N इसे इस तीम स्टी और सबते इसे ऑफनी में से साथ भू माइनस कर रहे हो ही इस आण जेट भी किसा इसे कोई कही फरक नहीं पड़ता है कि श्टी में से श्टी में से फांच भी कि만 श्टी में सेर्श कर भाउड और सा even कि किलले ऐ है प्यारे बच्चों मैं पतायता हूँ बड़ा इंपॉर्टेंट है मैं तुम्हें प्रैक्टिस कराता ही हूँ और आप ओनलाइन में दब दबाद देना पड़ता है कहें कहीं तभी आपकी तरफ से हुमर गाता है इस फॉमले पर डी डी लेंडा डव्यू चार लेटर्स हैं नियुमिकल कैसा है की लेटर्स देते हैं चोथा तुछ है यह नहीं असान है पर आप इस जगा बहुत भारी भूल कर लेते हैं इस जगा क्या होता है आप सब सब्सक्राइब अब तो बस हम ही है जो कुछ है कोई करणवाल सर्ण ने कोई स्कूल ने कुछ है आपनी दिमाग डोडा रहो क्या डी डव्यू डी लेंडा पॉंड डी इसमें हमें प्रैक्टिस करके क्यों टाइम खराब कर रहे हैं सिद्धा समय बिता बोड एक जम आ गया फिजिस का पेपर आगया आपके सामने आ गया और पर्टिकलर कोश्चन भी आ गया तब भी आपको अरे यह तुम घली बस दिलेम ना पहुंटी यादें में तो और जब वो मुमेंट आया कि आपने पर्टिकलर कोश्चन का नमबर लिखा वी हैव फिरिंज बिर्थ डवलू इजगल टू तब आया वो किर्टिकल मोर जिसके लिए कहता था हमें कर लो प्रैक्टिस यह से दे हुः औंपर गातों फर हिर दोड़ lies Google it लेमड़ना पैंदि ऑ लेंडा पैंडा के पिलेंनोंस्चाली का किनेशति नी रिंग मेर लग या मैं सितफे के लेंडा क्या फोलदि लेंडा पाँं ऑगा जाम हिए या फिर छोड़ा बडा हिदा यह दृदि ओ शिक्ट फिर ये करोगे इसकी practice जरूरी है हालिक साहर आज में बता दता हूं फिर आप practice ने करोगे इसके बाद practice फिर भी करनी है ध्यान लखना जो बड़ा है वो उपर है जो छोटा है वो नीचे है capital D उपर है small भी नीचे अब आप ये गलती नहीं करोगे अब आप ये गलती नहीं करोगे पर फिर भी numerical practice जरूरी है मिलते है नेक्स वीडियो में गूड नाइट